नमस्ते दोस्तों, मेरे Suno Government Channel में आपका स्वागत है। मैं हूं अनीता चौहान, पत्नी Shri Prempal Singh Chauhan, deputy manager, National Fertilizers Limited, Nangal. आज के वीडियो में employees पेन्शन स्कीम से संबंधित एक नई जानकारी देने के लिए मैं आप सबको मेरे हस्बैंड श्री प्रेमपाल सिंह चौहान से मिलवाती हूं, जो इस विषय के जानकार हैं। तो चलते हैं।
दोस्तों नमस्ते, उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे। दोस्तों ये मेरा मोबाइल नंबर दिया हुआ है और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको डिफरेंट टाइप की जो भी ईपीएस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, कैलकुलेशंस हैं, वो आपको मिलती रहेंगी। दोस्तों आज का जो एग्जाम्पल है ये मिस्टर राजा राम है, इन्होंने मुझे भेजा है। ये अभी सर्विस में है और बल्कि कल तीस पाँच को ही ये अपने 58 पूरे करने वाले हैं। तो उससे पहले इन्होंने जानना चाहा है कि इनको कितना पैसा देना पड़ेगा, कितनी इनकी पेंशन बनेगी और बाकी सब चीजें। तो हमने इनका डेटा अपने कैलकुलेटर में डाल लिया है और जनवरी 96 में जैसा हम देख रहे हैं कि इनको भी यहाँ पे जीरो पेमेंट मिली है, लेकिन अगले महीने इनकी कंपनी ने पूरा पैसा जमा कर दिया। ठीक है जी। और इनके लगभग 40 दिन इनके एनसीपी डेज भी हैं। इस तरह हमने अपने पूरे कैलकुलेटर में, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम हर बार यही बात बताते हैं कि हमने अपने इस कैलकुलेटर में टेबल नंबर वन में इनके डेटा पूरे के पूरे डाल लिए हैं। अब हम इस टेबल के एंड में चलते हैं और एंड में चल के ये हमने जो डाटा फिट किए हैं, इन डाटा के अनुसार में एंड में चल के हम ये देखते हैं कि इनकी कितनी रकम आती है, कितना इनको डिपॉजिट करना पड़ेगा। और हमने इस बार जो कैलकुलेशन की है वो सितंबर 2024 तक की है, क्योंकि मेरा मानना यह है, अब तक हम जून 2024 तक कर रहे थे, मेरा मानना यह है कि जून 31 मई तक इन्होंने कंपनीज को टाइम दिया है और अगले सितंबर मतलब तीन महीने का और हमने ले लिया है कि तीन महीने के अंदर, अगले तीन चार महीने के अंदर सारे केसेस ये सॉल्व कर देनी चाहिए epfo को। और बाकी तो वक्त के हिसाब से पता लगेगा हमें कि क्या हुआ है क्या नहीं, लेकिन मेरी अपनी सोच है कि सितंबर तक इन्हें जितने भी पेंडिंग केसेस हैं वो क्लियर कर देने चाहिए। इसीलिए मैंने इनकी कैलकुलेशन फर्स्ट टाइम सितंबर तक की है। ठीक है जी। तो सितंबर तक इनको जो पैसा जमा करना पड़ेगा वो इनकी कंपनी ने जो पैसा जमा किया है ये इनका 8.33% है, ये 1.16% है जो एक्स्ट्रा अमाउंट है, ये जो पैसा ये आज तक जमा कर चुके हैं वो पैसा है, लेकिन इनकी कंपनी ने थोड़ा सा पैसा लगभग एक सौ दो रुपए, ये मेरे हिसाब से इनके पैसा जमा होना चाहिए था दो लाख पचास हजार चार सौ सतासी रुपए, लेकिन इनकी कंपनी ने दो लाख पचास हजार फाइव एटी नाइन रुपीज जमा किए हैं। इनको जो पैसा जमा करना है वो तीन लाख बावन हजार चार सौ सैंतीस रुपए जमा करना है।
विद interest. और ये भी कब तक जमा करना है? सितंबर 2024 तक। अभी ये 31 मई 2024 को रिटायर हो रहे हैं, मतलब 58 कंप्लीट कर रहे हैं, तो यदि इन्हें अगले तीन चार महीने में मान के चलना चाहिए कि पूरा का पूरा कैलकुलेशन कंप्लीट हो जाएगी और इनको इतना पैसा जमा करना पड़ेगा। अब हमने टेबल टू में टेबल टू में इसी चीज को पूरा का पूरा समराइज कर दिया है कि इनकी लास्ट मंथ की बेसिक जो है वो है इकतालीस हजार नौ सौ तिरानवे रुपए, फोर वन नाइन नाइन थ्री, ठीक है जी। और इस तरह टेबल टू में हमने इनको समझने के लिए पूरे के पूरे केस को समराइज किया है। टेबल थ्री में हम एज यूजुअल हमने इनके पैसे की जो जमा वैल्यू है, इसके इनके पैसे की जो वैल्यू है, इसी interest के हिसाब से जो interest epfo ने हमें दिया है वो पैसे की वैल्यू क्या है वो हमने कैलकुलेट की है। और टेबल फोर में हमने इनका साठ महीने का और सीलिंग वाला एवरेज निकाला है। चलिए अब हम देख लेते हैं पहले इनका एवरेज कितना आता है और इनके सीलिंग की वैल्यू कितनी आती है, इनके पैसे की वैल्यू कितनी आती है। तो साठ महीने का जो एवरेज हमने निकाला है इनका, वो निकाला है पैंतीस हजार नौ सौ तिरपन रुपए, three five nine five three rupees इनका एवरेज आता है साठ महीने का जब हम पेंशन कैलकुलेट करेंगे तो। और पंद्रह हजार इनका सीलिंग पेंशन के हिसाब से जो प्रेजेंट पेंशन है, क्योंकि 2024 में रिटायर हो रहे हैं तो पूरा का पूरा पंद्रह हजार रुपये आता है। अब हम देखते हैं इनकी रिकवरी। रिकवरी मतलब जो पहल, पहली बात तो पैसे की वैल्यू कितनी है, पैसे की वैल्यू हमारी टेबल फाइव में ही आ जाती है। यह है सात लाख उनचालीस हजार three eighty five rupees, seven lakh thirty nine thousand three eighty five rupees. और इनकी जो पेंशन बन रही है वो फोर सेवन सेवन फोर बन रही है। यानी यदि higherpension लागू ना हो तो मैंने जैसे हर वीडियो में बताया भी और कैलकुलेट करके दिखाया है कि हमने इसको जो फोर सेवन सेवन फोर आपको पेंशन मिलेगी, इससे पैसे की वैल्यू यदि आपके पैसे की सात लाख, सात lakh thirty nine thousand three eighty five rupees है पैसे की वैल्यू, तो इससे रिकवरी कब होती है? और इससे रिकवरी भी चार से लेकर सात परसेंट तक, यानी हमने चार interest पे निकाली है कि ये कितने सालों में आपकी रिकवरी हो सकती है, पॉसिबल है। और इसमें हमने, मैं एक चीज और बताना चाहता हूं कि हमने इसमें फॉर्मूला डाले हुए हैं जो हम ईयरली कंपाउंड करते हैं। जैसे ये, ये मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि एवरी अप्रैल में हमने ये अप्रैल 25 में इसको कंपाउंड कर लिया है, जैसे कंपाउंड epfo करता है, बारह महीने का interest साथ में लेता है। तो इसको किस तरह हमने किया है, देखिए अप्रैल में यदि मैं कंपाउंड करूं, ये आपको दिखाई देगा वीडियो में बाकायदा कि अप्रैल 85, अप्रैल 25 में यदि मैं इसको कंपाउंड करूं तो ये मैंने जितने भी महीने होते हैं यहाँ के बारह महीने, नॉर्मली हमें बारह महीने लेना है, लेकिन यहाँ दो तीन महीने कम है तो यहाँ नौ महीने का interest लिया गया। तो नौ महीने का interest प्लस मार्च 2025 की वैल्यू, एंड वैल्यू और वो जुड़ के कंपाउंड वैल्यू, यानी अप्रैल 2025 में वो इनकमिंग वैल्यू हो जाएगी जो बैलेंस फॉरवर्ड होगी अब मार्च 25 से। तो इस तरह हमने ये फॉर्मूला भी इसमें लगाया हुआ है और जो फॉर्मूला आप देखते हैं कि हमने इसको टोटल का कंपाउंड किया हुआ है।
अब हम यदि इस टेबल के, टेबल फाइव के एंड में चल के देखते हैं तो हम आ, देखते हैं कि इनकी रिकवरी कितने महीने में होगी। टेबल फाइव के एंड में, ये टेबल फाइव है और टेबल फाइव के एंड में जब हम जाके देखते हैं तो देखिए चार परसेंट interest से 226 महीने में, यदि आप higherpension ना लें तब बात कर रहा हूं मैं कि अट्ठारह छब्बीस दो सौ छब्बीस महीने में चार परसेंट interest से आपके जो पैसे की वैल्यू है, जो आपका पैसा epfo में जमा है, वो लगभग 19 साल में 18.8 इयर्स में जाके रिकवरी होगी आपकी। और यदि मैं पांच परसेंट interest की बात करूं तो 261 मंथ्स में इनकी जाके रिकवरी होगी, यानी लगभग 22 साल में रिकवरी होगी। और यदि हम छह परसेंट की बात करें तो ये रिकवरी 26.4 इयर्स में जाके होती है। और यदि हम सात परसेंट की बात करें, देखिए मैंने छह परसेंट तक का तो कॉलम में इसमें यहाँ पे 276 तक ही जगह थी टेबल के अंदर, बाकी मैंने अलग से कैलकुलेट करके इसमें डाला है। और सेवन परसेंट पे यदि हम देखें तो लगभग 414 महीने यानी 34 साल 34 इयर्स तक, आपके रिटायरमेंट के 34 इयर्स तक सिर्फ आपके पैसे की रिकवरी होगी। यानी इसको मैंने पहले ही कई वीडियो में भी कहा है कि इसको हमें चैलेंज करना चाहिए कि खासकर वो लोग जो higherpension नहीं ले पा रहे उनको सबको इकट्ठे करके इसको चैलेंज करना चाहिए कि हमने जो पैसा जमा किया है, कम से कम आदमी की लाइफ के अंदर जो एवरेज लाइफ है वो सेवेंटी वन है आज की डेट में, सेवेंटी वन ईयर्स तक वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। यानी नेक्स्ट तेरह चौदह साल में आदमी के रिटायरमेंट के बाद में तेरह चौदह साल के अंदर उसका पूरा पैसा विद interest जो भी आपका पैसा जमा है वो रिकवर हो जाना चाहिए और इसको चैलेंज किया जाना चाहिए, क्योंकि ये रिकवरी होती नहीं है। मैंने शुरू शुरू में भी कई वीडियो में बताया ये, लेकिन जो लोग इस पे higherpension नहीं एंटाइटल हैं उनको ये करना चाहिए, क्योंकि जो higherpension अप्लाई कर चुके हैं उनको तो higherpension मिलने की संभावना है ही। चलिए अब हम ये देखते हैं, और टेबल थ्री में जो हमने मैंने बताया अभी कि इनके प्रेजेंट पैसे की वैल्यू क्या है, ये टेबल थ्री का एंड है, तो हमने ये कैलकुलेट किया हुआ है कि टेबल थ्री की वैल्यू जो है ये वाली है, ये वाली, ठीक है जी, ये सात lakh thirty nine thousand three eighty five rupees इनके पैसे की वैल्यू होती है। और यदि हम सिंपल इनकी जो पेंशन बनती है चार चार हजार सात सौ चौहत्तर रुपए, तो उससे भी तेरह साल में जाके इनकी सिंपल रिकवरी होती है, ये विदाउट interest. यदि आपको एक भी पैसा interest ना मिले आपके पैसे पे, तब भी रिकवरी जाके तेरह साल में होती है। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है आप हमारे पैसे से पंद्रह सोलह परसेंट interest कमा रहे हैं और आप हमें ना दें, ये तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन यदि विदाउट interest भी कैलकुलेट किया तब भी तेरह परसेंट तेरह साल में रिकवरी जाके होती है। चलिए जी, अब हम इनकी पेंशन कैलकुलेट करते हैं, प्रेजेंट पेंशन।
प्रेजेंट पेंशन कैलकुलेट करने के लिए इनके जो डाटा है वही हमने कट ऑफ डेट ये ले ली है 1 सितंबर 2014, एक जनवरी 1 जून 1966 इनकी डेट ऑफ बर्थ है, 1 अप्रैल 89 को इन्होंने ज्वाइन किया है एंड लगभग 6.63 इयर्स इन्होंने फैमिली पेंशन स्कीम में अपनी सर्विसेज दी हैं। तो इस तरह 85 रुपीज इनका कंपनसेशन है और 40 दिन इनके 2014 से पहले एनसीपी डेज हैं जिसको हमने माइनस कर दिया है। और इस तरह लगभग 29 साल इनकी सर्विस, 28.4 ईयर सर्विस होती है इनकी टोटल ईपीएस में, जिसको लेस देन 29 साल के लिए हम एक वो फैक्टर निकाल लेंगे। तो इनका टेबल बी के अनुसार लेस देन 29 साल के लिए जो फैक्टर आता है वो 8.965 आता है। तो इस तरह जब हम 85 को 8.965 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 762 ये पेंशन इनकी फैमिली पेंशन का कंपनसेशन इनका बनता है। ठीक है जी, ये फैमिली पेंशन स्कीम का कंपनसेशन इनका 762 बना। अब हम पेंशन जो कैलकुलेट करेंगे वो प्रेजेंट पेंशन कैलकुलेट करेंगे और एक supremecourt के हिसाब से 60 मंथ्स की पेंशन केस टू पेंशन कैलकुलेट करेंगे और प्रोरेटा बेस का जो अभी इनका वो कंसेप्ट जितने भी अभी पीपीओ आ रहे हैं उनमें नहीं है, यानी केवल जो चेन्नई के मेल के हिसाब से जो इन्होंने, हालाँकि वो ऑलरेडी मिस्टर बालू ने चैलेंज किया हुआ है कोची कोर्ट में, अभी उसकी लेटेस्ट स्थिति क्या है वो मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन ये जितनी भी कैलकुलेशन कर रहे हैं अभी ये इसी हिसाब से कर रहे हैं। ठीक है जी, तो हमने केस थ्री यानी वो चेन्नई में लिया हुआ है और इस प्रकार से हम ये प्रेजेंट पेंशन इनकी कैलकुलेट करते हैं। तो प्रेजेंट पेंशन इनकी इनकी बेसिक हमने देखी ली पंद्रह हजार है और बाकी डेज हमने six eight two four days लिए हैं, चालीस दिन इनके घटा दिए हैं 2014 से पहले। तो इनकी जो पेंशन बनती है वो चार हजार सात सौ चौहत्तर रुपए बनती है। ठीक है जी, अभी इनको अगले महीने से यानी 1 जून से चार हजार सात सौ चौहत्तर रुपए पेंशन मिलनी शुरू हो जानी चाहिए। और केस टू में यदि हम देखें supremecourt के डिसीजन के हिसाब से तो इनकी जो पेंशन बनती है वो इनकी एवरेज आ रही है पैंतीस हजार नौ सौ तिरपन रुपए। तो इस तरह इनकी पेंशन बननी चाहिए सोलह हजार चार सौ एक रुपए। ठीक है जी, और यदि हम चेन्नई मेल के हिसाब से देखें तो चेन्नई मेल के हिसाब से मतलब 2014 से पहले के लिए इन जो 2014 से पहले जो इनकी मैक्सिमम मंथली बेसिक है वो है इक्कीस हजार चौंतीस रुपए और एवरेज है पैंतीस हजार नौ सौ तिरपन रुपए। तो इन दोनों में जो भी कम होगा, ठीक है, उसको बेसिक लिया जाएगा और उसको बेसिक लेके 2014 से पहले की पेंशन कैलकुलेट की जाएगी। तो इस तरह जब हम तीन पार्ट में पेंशन कैलकुलेट करते हैं तो ये आती है इनकी 762 फैमिली पेंशन स्कीम है और बी पार्ट में जब हम पेंशन कैलकुलेट करते हैं यानी 2014 से पहले की पेंशन इनकी आती है 6219 और दूसरी आती है उसके बाद में 5010। तो इस तरह टोटल ग्यारह हजार नौ सौ नब्बे रुपए इनकी पेंशन बनती है। ठीक है जी, ये ग्यारह हजार नौ सौ नब्बे पेंशन उस मेल के हिसाब से बनती है जो चेन्नई का मेल है और वही इंप्लीमेंट किया जा रहा है आज की डेट में। रही इसको चैलेंज वैलेंज करने की बात, तो ऑलरेडी कुछ लोगों ने चैलेंज किया हुआ है, तो वक्त बताएगा क्या होता है इसका। अब हम इनकी ओवरऑल समरी देखते हैं। ओवरऑल समरी जब हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि इन्होंने तीन लाख पैंतालीस हजार नाइन सिक्सटी नाइन रुपीस जो इनको सितंबर 2024 तक जमा करने पड़ेंगे, और इनके जो पैसा इन्होंने जमा किया है वो दो लाख पचास हजार चार सौ सतासी रुपए जमा किया है। इस पैसे की वैल्यू विद interest होती है seven lakh thirty nine thousand three eighty five. इसका दोनों, इन दोनों का टोटल हुआ, बीच की वैल्यू को छोड़ देंगे हम, इसका जो टोटल हुआ इसका मतलब दस लाख पचासी हजार three fifty, three fifty four rupees. ये अमाउंट ईपीएफ में इनका टोटल जमा होगा यदि ये सितंबर 2024 तक तीन लाख पैंतालीस हजार जमा कर देते हैं तो इतनी वैल्यू इनकी हो जाएगी। इनको मिलेगा क्या? क्योंकि इनको 1 जून से पेंशन मिलनी स्टार्ट हो जाएगी तो 1 जून तक, 1 जून से लेकर 30/9 तक इनको पेंशन का एरियर मिल जाएगा उन्नीस हजार छियानवे रुपए। और 30/9 तक जो इनकी पेंशन का एरियर, मतलब जो प्रेजेंट पेंशन, पुरानी पेंशन का एरियर है और जो रिवाइज पेंशन का एरियर मिलेगा वो मिलेगा पैंसठ हजार छह सौ चार रुपए। और यदि चेन्नई मेल के हिसाब से देखें तो ये सैंतालीस हजार नौ सौ साठ रुपए मिलेगा। इस तरह आपका जो रिमेनिंग अमाउंट हो जाता है ईपीएफ के, ईपीएफ के अंदर वो लगभग 10 लाख दोनों केसेस में हो जाता है। और यदि हम दोनों पेंशन से इन्हें इनकी रिकवरी देखें तो इस पेंशन की रिकवरी लगभग विदाउट interest सिंपली डिवाइड कर दें हम 10 लाख को, जो प्रेजेंट पेंशन 16,000 इनको मिलेगी, तो 61 मंथ्स में इनकी रिकवरी हो जाती है। लेकिन यदि हम 7% पे interest की रिकवरी चाहें तो 7% पे रिकवरी इनकी 75 महीने में होगी। इसी तरह चेन्नई मेल के हिसाब से, यानी जो प्रो रेटा पेंशन भी बोल सकते हैं इसको, उसके हिसाब से 85 मंथ्स में होगी। और यदि interest 7% interest के साथ में देखें हम तो 115 महीने में होगी। तो ये इनकी इस तरह टोटल पेंशन बनती है और टोटल रिकवरी बनती है इस तरह से। 115 महीने में इनकी प्रोरेटा के हिसाब से रिकवरी हो जाएगी विद 7% interest, और वैसे 75 महीने में हो जाएगी। टेबल नीचे की टेबल में, टेबल 9 में हमने ये कैलकुलेशन दिखाई है इनकी कि 60 मंथ्स और प्रोरेटा पे इनके 7% के साथ, interest के साथ में कितने महीने में रिकवरी होगी। ये जाके 75 महीने में जैसे मैंने ऊपर बताया, और इनके केस में प्रोरेटा के केस में ये लगभग 115 महीने में। यहां भी हमने जैसे मैंने ऊपर बताया कि ये देखिए, ये हमने ये फॉर्मूले डाले हुए हैं हम इसमें, और इसको भी हमने रिकवरी के टाइम पे भी हमने कंपाउंड interest के साथ में ईयरली, ईयरली कंपाउंड, कंपाउंड interest के साथ में इसको हमने कैलकुलेट करने का प्रयास किया। ये देखेंगे आप, ये जो हमारा ये है, ये हमारा फॉर्मूला इसमें डला हुआ है, यानी एवरी अप्रैल में हमने इसको उसी प्रकार से कंपाउंड कर दिया है, जो ये फॉर्मूला यहां दिखाई दे रहा है आपको, ये भी दिखाई दे रहा है। तो एवरी ईयर कंपाउंड करते हुए 7% interest से इनकी जो रिकवरी बनती है।
कि इनकी जो टोटल रिकवरी है वो लगभग पिछहत्तर महीने में, साठ महीने सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से, और चेन्नई मेल वगैरह जो था उसके हिसाब से बार बार उसे चेन्नई मेल कहना पड़ता है क्योंकि वो चेन्नई से ही आया था, और उसके बाद कोई कंफर्मेशन नहीं है। हेड ऑफिस ने कोई भी सर्कुलर आज तक जारी नहीं किया है, हेड ऑफिस ने कोई भी मेल जारी नहीं किया है, और ना ही वो अपराजिता जग्गी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें भी उन्होंने फॉर्मूले के बारे में ये कहा था कि हम इसी को लागू करेंगे, लेकिन उसका कोई भी सर्कुलेशन नहीं है। इस तरह 115 महीने में आपकी होगी, रिकवरी हो जाएगी। मैं समझता हूं ये केस आपको समझ में आया होगा और आप इसी तरह अपना केस भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और मैं ये जरूर बताना चाहूँगा कि हमारे जितने भी दोस्त हैं, जितने भी पुराने लोग हैं, वो अपनी अपनी पेंशन को अपने हिसाब से, अपने बच्चों से, किसी एक्सपर्ट से कैलकुलेट जरूर करवाएं, क्योंकि कई केसेस में ये देखा गया कि पेंशन में काफी अंतर है और जो गलती से है, epfo ने उसे जानबूझ के नहीं किया है, लेकिन जो कैलकुलेट करने वाला व्यक्ति है उसकी गलती हो गई और वो बहुत दिन तक चलती रहती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।
आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन जरूर दबाएं।